Hey guys, welcome to this channel. Today I'm going to discuss you what is written constitution and what is unwritten constitution. लिखित संविधान और अलिखित संविधान की अगर मैं बात करूं तो ये लोगों को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है कि लिखित संविधान हमारा क्या है और अलिखित संविधान हमारा क्या है। तो इसलिए मैंने सोचा कि इस टॉपिक पे एक वीडियो तैयार किया जाए और इसको यूट्यूब पर शेयर किया जाए। तो दोस्तों, लर्न विद AASHISH ये चैनल आप देख रहे हो। सबसे पहले मैं एक मोटिवेशनल पॉइंट पर डिस्कस करना चाहूँगा। <clears throat> लाइफ में होता क्या है दोस्तों कि हम चीज़ों को दो बार होते हुए देखते हैं। कोई भी चीज़ हम जब करते हैं तो वो एक बार पहले भी वो चीज़ घटित हो चुकी होती है। मतलब कहने का क्या है दोस्तों, एक बार हम एक अपना कच्चा मैप, एक रफ लाइन ड्रॉ करते हैं अपने दिमाग में और उसको मूर्त रूप देते हैं बाहरी दुनिया में सेकंड टाइम। मतलब कहने का ये है, जैसे आप कोई प्लॉट लेते हो फिर उसमें मकान बनवाते हो, तो मकान बनवाने के पहले उसकी इमेजिनेशन आपके दिमाग में हो जाती है, उसका एक नक्शा, एक खाका उसका तैयार हो जाता है कि वो मकान या वो घर हमें कैसे बनवाना है। इसके बाद फिर आप उसको मूर्त रूप देते हो जब आप उसे बनवाते हो। इसी तरह जब आप किसी चीज़ की तैयारी को करते हो तो पहले उसका एक खाका तैयार करते हो। अगर आप बैंक की तैयारी करने जा रहे हो, आप एसएससी की तैयारी करने जा रहे हो, आप ias की तैयारी करने जा रहे हो, या फिर आप चुनाव लड़ने भी जा रहे हो, तो उसका एक जो खाका होता है, उसका एक विज़न होता है, वो आपके दिमाग में पहले बन चुका होता है। उसके बाद वो रियल लाइफ में आप उसको एग्जीक्यूट करते हो, आप उसको बनाते हो। तो कोई भी चीज़ आपकी लाइफ में हमेशा दो बार होती है। कोई क्रिमिनल भी अगर कोई क्राइम करने जाता है तो उसका एक खाका जो होता है वो उसके दिमाग में तैयार हो चुका होता है। इसके बाद वो उस चीज़ को अंजाम देता है, वो उस चीज़ को मूर्त रूप में करता है। इस कहानी से मैं आपको दो चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। नंबर एक, हमेशा पॉजिटिव सोचें, नेगेटिव सोच अपने दिमाग में ना रखें दोस्तों। उसका कारण क्या है? नेगेटिव थॉट अगर आप अपने दिमाग में रखते हैं तो उसका होगा क्या उससे? जो नेगेटिव थॉट अपने दिमाग में आप बसाएंगे उसको आप एग्जीक्यूट करेंगे बाहरी दुनिया में। सपोज़ करिए कि आप किसी से आपका विवाद है, आप उसको नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और ये थॉट आपके दिमाग में आया कि मैं इसको ऐसे नुकसान पहुंचाऊंगा, तो एक खाका आप दिमाग में बैठाएंगे, आप दिमाग को एक निर्देश देंगे और उस वो चीज़ें आपकी लगातार चलती रहेंगी और जैसे ही आपको मौका मिलेगा आप एक नेगेटिव चीज़ को घटित कर दोगे। इसलिए हमेशा पॉजिटिव सोचने के लिए कहा जाता है, हमेशा पॉजिटिव सोचें, हमेशा प्रोडक्टिव सोचें। डबल पी, टू पी, इस चीज़ को हमेशा याद रखें, पॉजिटिव और प्रोडक्टिव। जब आप पॉजिटिव सोच रहे हैं और प्रोडक्टिव सोच रहे हैं तो वो चीज़ें एग्जीक्यूट और पॉजिटिव और प्रोडक्टिव वे में ही करेंगे। हमेशा अपने दिमाग को पॉजिटिव सोचने के लिए, पॉजिटिव चीज़ों के लिए क्या करें, निर्देशित करें।
सपोज आप किसी एग्जामिनेशन की तैयारी करते हो, आप विजुअलाइज करके इस चीज़ को देखें कि मैं वहाँ पर बैठा हुआ हूँ, और इस थॉट को सोते समय डेली उस चीज़ को अपने दिमाग में एक रूटीन फॉर्म में उसको दोहराएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप अपने दिमाग को लगातार निर्देशित कर रहे हैं एक पॉजिटिव थॉट के साथ, एक पॉजिटिव एनर्जी के साथ, और विश्वास मानिए दोस्तों, ये चीज़ आपकी घटित होगी। अगर आप कोई चीज़ पॉजिटिव सोचते हैं तो ये आपका ज्ञान है, it is your knowledge. Positive सोचना एक ज्ञान है, और उस पॉजिटिव चीज़ को जो आपने सोचा दिमाग में, वो एग्जीक्यूट करके आप वहाँ तक पहुँचे, ये आपकी कैपेसिटी है, ये आपकी क्षमता है। तो ये ज्ञान और क्षमता में ये अंतर होता है। पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव एग्जीक्यूट करें। तो दोस्तों, लिखित और अलिखित संविधान के बारे में आपसे मैं बात करना चाहता हूँ। लिखित संविधान का दोस्तों क्या मतलब है? लिखित से मोटा-मोटी आप समझते होंगे कि कोई चीज़ लिखी हुई रखी है, कोई लिखित दस्तावेज रखा है, वो लिखित संविधान है, मान लेते हैं। अलिखित क्या है? क्या अलिखित लिखा ही नहीं, मतलब वो पेपर फॉर्म में है ही नहीं, वो हम लोग गूगल पे जा करके नेट में उसको पढ़ रहे हैं, डिजिटल फॉर्म में है क्या वो? ऐसा तो नहीं होना चाहिए। डिजिटल फॉर्म में भी हो सकता है, लेकिन लिखा तो वो भी है ना, दस्तावेज में तो वो भी होगा। तो बहुत से लोगों के मन में, बहुत से एस्पिरेंट के मन में ये क्वेश्चन रहता है कि आखिर लिखित संविधान और अलिखित संविधान में अंतर क्या है। इसका मैं सीधा तुमको एग्जाम्पल बताता हूं दोस्तों, सीधी सीधी मैं तुमसे बात करूं, संविधान सभा का नाम आपने सुना होगा। जिस संविधान, बिल्कुल सिंपल लाइन में आप समझो कि जिस संविधान को बनाने में संविधान सभा गठित हुई हो, एक कमेटी बनी हो, वो तो लिखित संविधान है दोस्तों। सबसे बड़ी चीज आपको बता देता हूं, वो लिखित संविधान है दोस्तों। किसी चीज को एग्जीक्यूट करने के लिए एक कमेटी बना दी जाती है, उसमें कुछ लोग, कुछ मेंबर्स होते हैं, उनको बैठा दिया जाता है और वो एक खाका तैयार करते हैं। जैसे आप मैंने अभी बताया, दिमागी रूप में एक खाका आप तैयार करते हो, फिर उसको एग्जीक्यूट करते हो। कई लोग एक दिमागी रूप से निकाल करके अपने विचार ला करके हमें ऐसी Constitution चाहिए, हमें देश को ऐसे चलाना है, तो वो एक संविधान सभा गठित की जाती है। फिर हालांकि उसको गठित करने के बाद जो काम पूरा हो जाता है तो उसको ख़त्म कर दिया जाता है, वो अलग मैटर है। लेकिन संविधान सभा का गठन होना और उसके माध्यम से संविधान का बनना लिखित संविधान है।
क्लियर हो गई बात? जहां पर लिखित संविधान है दोस्तों, वहां पर संविधान को सर्वोच्च माना गया है, सुप्रीम एपेक्स, संविधान ही सर्वोच्च है। और जो जुडिशरी होती है, जैसे जुडिशियल रिव्यू करती है, आपने सुना होगा जुडिशरी ने इस चीज़ को रिव्यू किया, हिंदी टर्म मुझे याद नहीं आ रहा जुडिशियल रिव्यू का, नेट में आप देखो, जुडिशियल रिव्यू की पावर मिली होती है, उसका व्याख्यान कर सकती है कौन? Court, supreme court, supreme court, ये चीज़ें होती है। अब मैं अलिखित की बात करता हूं आपसे। जो अलिखित संविधान दोस्तों, इसमें संसद इंपॉर्टेंस ज़्यादा रखती है। संसद को कहा जाए, पार्लियामेंट को कहा जाए तो दोस्तों वो सर्वोच्च है। अब आप कहेंगे मैं क्या बोल रहा हूं? हाँ जी, मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूं। अब आप समझो, एक संविधान सभा गठित हुई, उसने एक अनुमान लगाया कि चोरी जैसी घटनाएं हो सकती हैं, तो उसके लिए हमें क्या प्रावधान रखना चाहिए, उसके लिए क्या कानून, क्या नियम हमें बनाने चाहिए, क्या चीज़ें संविधान में हमें डालनी चाहिए, ये लिखित संविधान में आ गया। अलिखित संविधान में आप मान के चल रहे हैं चोरी जैसी घटना मान लीजिए अभी हुई ही नहीं है, जब होगी तब देखा जाएगा, तब उस पर प्रावधान हम बनाते हैं। और जब वो घटना हुई, उस घटना के बाद एक उसका रिजल्टेंट निकल के आया कि हमें इसे ऐसे कंट्रोल करना है या इसके लिए हमें यह प्रावधान, ये प्रोविजंस हमको बनाने हैं, तो दोस्तों यह लिखित संविधान है। क्लियर हो गई होगी बात। ब्रिटेन, मैग्ना कार्टा सुना होगा आपने नाम, चार्टर एक्ट आते रहते थे, उसमें प्रावधान होते रहते थे, एक चार्टर के बाद दूसरा चार्टर आया, पिछले चार्टर का प्रभाव खत्म हो गया। लेकिन लिखित संविधान में ऐसा दोस्तों नहीं है। I hope कि आपको ये बात समझ में आई होगी। और आप मुझे बताओ, अब आपको लिखित और अलिखित संविधान क्लियर है या नहीं है? Thank you.